Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज के वीडियो में मैं आपके साथ मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर शैम्पू और स्पा और Matrix Biolage shampoo and spa का कंपैरिजन वीडियो शेयर करने लगी हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इन दोनों में से कौन सा शैम्पू और हेयर मास्क बेस्ट है, कौन सा ज़्यादा अफोर्डेबल है, किसकी क्वांटिटी हमें ज़्यादा मिल रही है, किसके रिजल्ट ज़्यादा अच्छे हैं। तो अगर आप भी इन दोनों में से कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो आप आज की वीडियो ज़रूर देखें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं दोनों का कंपैरिजन करने लगी हूँ। होप गाइज आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज मेरे पास दो शैम्पू हैं, दो हेयर मास्क है, दोनों ही मैट्रिक्स के हैं। Matrix Opticare smooth straight shampoo, Matrix Opticare hair mask या फिर स्पा भी इसको कह सकते हैं। इसके अलावा Matrix Biolage shampoo and spa, ये दोनों ही प्रोडक्ट मैट्रिक्स के हैं, प्रोफेशनल प्रोडक्ट हैं। ईजिली आप लोकल मार्केट स्टोर से ये दोनों प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं। ऑनलाइन भी आपको बहुत अच्छे ऑफर्स में ये वाले प्रोडक्ट मिल जाएंगे। अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है, कैरेटिन करवाई है तो आप ये वाले प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। वैसे भी आप अपने बालों पर ये वाले प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट है, प्रोफेशनल प्रोडक्ट्स हैं। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं Matrix Opticare shampoo and hair mask की। तो देखिए इस तरह की इसकी पैकेजिंग है, ऑरेंज कलर की। 200 ml हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। ये मेरी सेकंड परचेज है। इसकी एक बॉटल मैंने पहले ख़त्म कर ली है। मैंने अपने बालों पर स्मूथनिंग करवाई हुई है तो मैं यही वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। इसकी ये सेकंड बॉटल है। 200 ml हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। Matrix Opticare smooth straight shampoo professional shampoo है for ultra smooth hair, shea butter. तो गाइज अगर इसके प्राइस की बात करें ना, थ्री फोर्टी फाइव रुपीज़ इसका प्राइस है और टू हंड्रेड एम एल हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। मतलब कि दो सौ एम एल हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है और, और थ्री फोर्टी फाइव इसका एम आर पी है। मतलब ईजिली आप थ्री ट्वेंटी या three hundred, three hundred ten rupees में अपने लोकल मार्केट स्टोर से इसे बाई कर सकते हैं। तो इसके अगर रिज़ल्ट के बात करें ना, तो इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है तो आपको यही वाला प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए। मुझे अच्छा लगा है पर्सनली, ये वाला शैम्पू मुझे अच्छा लगा है। अगर इसके कंपैरिजन में मैं बायोलाज के शैम्पू की बात करूं तो इसकी पैकेजिंग आप देख सकते हैं, इस तरह की इसकी पैकेजिंग है। ये भी मैट्रिक्स के ही प्रोडक्ट हैं।
इसकी हमें 200 हंड्रेड क्वांटिटी मिल रही है, दोनों की 200 हंड्रेड क्वांटिटी है, बट इसकी अगर हम प्राइस की बात करें ना, टू फिफ्टीन रुपीज़ इसका प्राइस है, बट मैंने इसे अपने लोकल मार्केट स्टोर से वन हंड्रेड एट्टी रुपीज़ में बाई किया है, एक सौ अस्सी रुपये में मैंने इसे बाई किया है। तो प्राइस के अकॉर्डिंग तो हमें ये वाला ज़्यादा अफोर्डेबल मिल रहा है। इसकी मतलब क्वांटिटी तो दोनों की सेम है, बट प्राइस के अकॉर्डिंग इसकी, इसका प्राइस हमें कम पे करना पड़ेगा। और अगर इन दोनों की रिज़ल्ट की बात करें ना, तो मुझे Biolage का जो शैम्पू है ना, ये वाला शैम्पू जिसकी जो मैंने एक सौ अस्सी रुपये में बाई किया है, इसके रिज़ल्ट मुझे ज़्यादा अच्छे लगे हैं। इसके यूज़ से ना मेरे बाल बिल्कुल स्मूथ हो गए और इतना अच्छा लेदर करता है, थोड़ी सी ही क्वांटिटी मुझे लेनी पड़ती है और इतना अच्छा ये लेदर करता है कि जस्ट एक बार शैम्पू करने से ही बाल बाल मेरे बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाते हैं। इसका प्राइस भी कम है और रिज़ल्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर शैम्पू के रिज़ल्ट भी बहुत अच्छे हैं, बट कंपैरिजन में मुझे इसके रिज़ल्ट जो हैं वो ज़्यादा अच्छे लगे। तो गाइज़ ये है मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर का हेयर मास्क। इसका प्राइस है सिक्स एटी फाइव रुपीज़, साढ़े छः सौ रुपये में ईज़िली आप बाई कर सकते हैं। इसकी भी ये देखिए पूरी बॉटल मैंने खाली कर दी है, इसका ये पूरा कंटेनर मैं खाली कर चुकी हूँ, इतना मैंने यूज़ कर लिया है। इसके बाद ही मैंने Biolage का इस बार लिया है, तो Biolage का भी कम से कम आठ से दस बार मैं यूज़ कर चुकी हूँ, तभी मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो जो ये वाला मास्क है ना, इसकी हमें 490 ग्राम क्वांटिटी मिल रही है साढ़े छः सौ रुपये में। प्राइस की बात करें तो Biolage ज़्यादा अफोर्डेबल है, इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। इसका मास्क मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगा है ना कि मेरे बालों की बिल्कुल लुक ही चेंज होगी। अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है तो आपको अच्छे वाले प्रोडक्ट ही यूज़ करने चाहिए, प्रोफेशनल प्रोडक्ट यूज़ करने चाहिए। मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर का ये वाला मास्क बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, तो अगर आपने भी केराटिन स्मूथनिंग वगैरह करवाई है तो आप इसका ज़रूर यूज़ कीजिए, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बट गाइस अगर आप मैट्रिक्स के मैट्रिक्स का ये वाला मास्क यूज़ कर रहे हैं ना, तो आप कम से कम महीने में दो बार ही इसका यूज़ करें, बहुत ज़्यादा इसका यूज़ ना करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर हम इसका यूज़ करते हैं ना, ये जब भी हम हेयर हफ्ते में अगर हमने दो बार हेयर वॉश किया तो दोनों बार हम इसका यूज़ करेंगे तो हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो सकती है, मुझे ऐसा फील होता है। तो आपको कम से कम महीने में दो बार ही इसका यूज़ करना है। गाइज ये है Matrix Biolage ultra hydra source hydrating mask for very dry hair. इसकी भी हमें 490 ग्राम क्वांटिटी मिल रही है। क्वांटिटी हमें दोनों की सेम मिल रही है, बट रिजल्ट में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है। अगर आपके बाल स्मूथनिंग या स्ट्रेटनिंग करवाने के बाद बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है ना, तो आप इसका रेगुलर यूज़ कर सकते हैं, आपके बालों में किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा।
क्योंकि ना स्मूथनिंग करवाने के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसका प्राइस फोर नाइन्टी रुपीज़ है। ईजिली फोर फिफ्टी रुपीज़ में आप इसे बाई कर सकते हैं, साढ़े चार सौ रुपये में। तो प्राइस के अकॉर्डिंग तो दोनों में ही बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है और इसके रिज़ल्ट मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे हैं। इस बार मैंने ये वाला परचेज़ किया और इसे भी मैं आठ से दस बार यूज़ कर चुकी हूँ। इसे तो मैं एज अ कंडीशनर भी यूज़ करती हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगे, इतना अच्छा लेदर करता है, कम से कम एक साल तक आप इसका यूज़ कर सकते हैं, इतनी ज़्यादा हमें इसकी क्वान्टिटी मिल रही है। तो गाइस कंपैरिजन के अकॉर्डिंग मैट्रिक्स बायोलाज के जो प्रोडक्ट है वो मुझे ज़्यादा अच्छे लगे हैं। प्राइस के अकॉर्डिंग भी, अगर हम प्राइस की बात ना भी करें, रिज़ल्ट की बात करें तो भी मुझे मैट्रिक्स के प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छे लगे हैं। मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर की दो शैम्पू मैंने यूज़ कर ली हैं, स्पा भी मैंने इसकी पूरी ख़त्म कर चुकी हूँ और इस बार मैंने Biolage के प्रोडक्ट बाय किए हैं, बट मुझे Biolage के जो प्रोडक्ट हैं इनके रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छे लगे हैं। एक तो इनका प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा कम है, क्वांटिटी हमें सेम क्वांटिटी मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर जितनी मिल रही है और इससे हमारे बाल हैं, जो हमारे हेयर है ना, वो बिल्कुल स्मूथ सिल्की सॉफ्ट हो जाते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी नहीं होती है। मैट्रिक्स ऑप्टिकेयर की जो मैंने हेयर मास्क यूज़ किया था ना, उससे मुझे हेयर फॉल होना स्टार्ट हो गया था, बट मैट्रिक्स बायोलाज से ऐसी कोई भी मुझे, मुझे प्रॉब्लम नहीं हुई है। तो अगर आपने भी ये वाले प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ करना है तो आप मैट्रिक्स बायोलाज के ये वाले प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, आपको इसके बहुत ही अच्छे वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लास्ट में आपकी अपनी चॉइस है कि आपको कौन से प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छे लगे हैं, आपके बालों पर कौन से प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छे मतलब ज़्यादा अच्छे उसके रिजल्ट आए हैं, तो आप वही वाले यूज़ कर सकते हैं। मुझे मेरी रिकमेंडेशन पर आप मैट्रिक्स बायोलाज के प्रोडक्ट यूज़ करके देखिए, आपको इसके रिजल्ट बहुत अच्छे लगेंगे। होप गाइज आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए गाइज अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए थैंक यू, Bye.